Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे क्लास नाइन्थ और क्लास टेंथ का जो टॉपिक है IT और ITS industry and also BPO and BPM services. तो ये है क्या पूरा मैं इस वीडियो में आपको ट्यूटोरियल प्रोवाइड करूंगा। कोई भी किसी भी तरह की आपको प्रेपरेशन करनी है फॉर क्लास नाइन्थ और टेंथ, उसके लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। जो भी आपका टेस्ट वगैरह होगा, प्री बोर्ड हो गए, पीरियोडिक होंगे, उनके मैं सैम्पल्स वगैरह अपने यूट्यूब चैनल में अपलोड कर दूंगा। अगर आपको इनकी सॉफ्ट कॉपी चाहिए, अब वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको हमारा व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप मिल जाएगा, उसको आप ज्वाइन करके सॉफ्ट कॉपीज़ ले सकते हैं। वो भी सारा मटेरियल आपको study material free of cost मिलेगा। तो चलिए देखते हैं introduction to IT and ITES industry. तो सबसे पहले देखिए, एग्जाम में आपको आईसीटी की फुल फॉर्म आती है कि बार ऐसे आता है कि in ICT C stands for dash, C stands for communication. So ICT की फुल फॉर्म है इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी और IT की फुल फॉर्म है information technology. The most important question in the examination point of view. And third, ITES की full form information technology enable services. अब डिस्कस करते हैं क्या, आपको पता है ICT has become one of the basic requirement of the modern society. आजकल के टाइम में ये मॉडर्न रिक्वायरमेंट होगी एवरी पर्सन की in modern society. In today digital era, आज को आजकल आपको पता है जो इरा है, युग है, वो क्या डिजिटल है। कोई भी आप चीज़ करते हैं उसमें इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स का यूज़ होता ही होता है। एग्जाम्पल देखते हैं, we use mobile devices to perform the task over daily life. अब आप नॉर्मल देख लो, कोई भी आप टास्क परफॉर्म करते हैं, कोविड में देख लीजिए, जो भी आपने किया सारा कुछ ऑनलाइन किया, स्टडी ऑनलाइन की, आपकी जो कुछ भी आपने पे करना था, लेना था, मैक्सिमम ऑनलाइन ही हुआ in our daily life. It is difficult to think any event without the use of digital devices. ये बहुत ही डिफिकल्ट है कि आप विदाउट डिजिटल डिवाइसेस किसी भी इवेंट को परफॉर्म करना चाहें। So information technology is one of the world's fastest growing economical economic activities which envisages easier flow of information at various levels in the desired pattern. तो आपको पता है ये एक बहुत ही सबसे फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ है जो क्या ईजियर फ्लो ऑफ इंफॉर्मेशन को वेरियस लेवल्स जो एक डिजायर्ड पैटर्न का होता है वहाँ पर लेकर जाती है। अब ये तो हो गया हमारा इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। अब ITS क्या है? इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी इनेबल सर्विसेज है। ये एक ऐसा सेक्टर है that has not only change the way of world looks at our country, जिन्होंने हमारे देखने का नज़रिया वर्ल्ड को चेंज नहीं किया, but also made a significant contributions to the Indian economy. और इन्होंने क्या किया, एक सिग्निफिकेंट कंट्रीब्यूशन, एक मेन एफर्ट किया है इंडियन इकोनॉमी में। तो ये सेशन हम डिस्कस करेंगे IT और ITS enabled devices में।
तो सबसे पहले इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी हम डिस्कस कर लेते हैं। सो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की सबसे पहले आपको डेफिनेशन एग्जाम में आ सकती है। देखिए जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं मैं आपको वीडियो के बीच में ही बताता रहूँगा, सो उसको आप हाईलाइट कर सकते हैं। So IT that means information technology एक है क्या, इसका मीनिंग है क्रिएट करना, मैनेज करना, स्टोर करना और एक्सचेंज करना इंफॉर्मेशन को। जो भी जिस भी तरह की आप इंफॉर्मेशन को क्रिएट कर सकते हैं, मैनेज कर सकते हैं, फॉर फ्यूचर पर्पस के लिए स्टोर कर सकते हैं, and you can also exchange information. इसमें क्या क्या इंक्लूड होता है? It includes all the types of technology इसमें इंक्लूड होती है जो कि डील करती है इंफॉर्मेशन के साथ, जैसे कंप्यूटर हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी, जिसकी हेल्प से हम क्रिएट कर सकते हैं, स्टोर कर सकते हैं, ट्रांसफर कर सकते हैं इंफॉर्मेशन को। एक चीज़ हमेशा याद रखिए, जो भी आपका कंप्यूटर है या अदर कोई डिवाइस है वो दो चीज़ों से चलता है, कंप्यूटर हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर। अगर हार्डवेयर है तो सॉफ्टवेयर होगा, अगर सॉफ्टवेयर है तो हार्डवेयर होगा, मतलब दोनों के कॉम्बिनेशन से सारी टेक्नोलॉजी वर्क करती है। अगर आपके पास सॉफ्टवेयर है, हार्डवेयर नहीं है, तो आप उसको यूज़ कैसे करेंगे? सिंपल से एग्जांपल ले लीजिए, कोई आप ऐप यूज़ करते हैं अपने स्मार्टफोन में, अगर आपके फ़ोन की टच ही सही नहीं है, उसकी जो स्क्रीन है वो क्रैक हो गई, आप उस ऐप को यूज़ कैसे करेंगे? और अगर आपके पास ऐप है, उस ऐप को आप यूज़ करना चाहते हैं तो आपके पास एक हार्डवेयर डिवाइस होना चाहिए। जैसे अभी मैं ये वीडियो आपके सामने बना रहा हूँ तो इसमें मैं हार्डवेयर डिवाइसेस यूज़ कर रहा हूँ, कीबोर्ड का यूज़ कर रहा हूँ, ये देखिए माउस का यूज़ कर रहा हूँ, एंड आल्सो सॉफ्टवेयर यूज़ कर, रिकॉर्डर यूज़ कर रहा हूँ, और ये सॉफ्ट कॉपी आप देख सकते हैं क्लास टेंथ की बुक की, वो भी यूज़ कर रहा हूँ। तो ये एग्जाम्पल्स मैं आपको दे रहा हूँ, बेस्ट एग्जाम्पल दे रहा हूँ, जिसको आप एग्जाम में लिख भी सकते हैं और इसको अपने माइंड में याद भी रख सकते हैं, जिसकी हेल्प से आपको ये जो मैं आपको बता रहा हूँ ट्यूटोरियल आपके लिए ईजी रहेगा। कोई भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है, आपका कंप्यूटर है, ये क्या करता है, हमसे डाटा लेता है, उसको प्रोसेस करता है एंड प्रोड्यूस करता है डिजायर्ड रिजल्ट, जिसको हम आउटपुट बोलते हैं। एक चीज़ हमेशा याद रखिए, कोई भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है, कंप्यूटर है, लैपटॉप है, टैबलेट है, मोबाइल है, हमसे इनपुट लेगा, प्रोसेस करेगा और प्रोड्यूस करेगा डिजायर्ड रिजल्ट हमारी इनपुट के अकॉर्डिंग। एंड आल्सो पेपर में एक और क्वेश्चन आता है, what is data and information. Data की जो डेफिनेशन है, that one is data is a raw facts and figures which are being to be process, जिन्होंने अभी प्रोसेस होना है। और आपकी इंफॉर्मेशन क्या है, information is a processed form of data, यहाँ पर दिया भी हुआ है। The information is the result of data processing, जो डाटा प्रोसेस हुआ उसको रिजल्ट है। Then data refers to raw facts and figure, raw facts, facts and raw material which are processed to get the information, जो मैंने अभी आपको बताया। अब एग्जांपल ले लीजिए, एग्जांपल दिए कोई class X Y Z, number of boys and girls in a class is a factual data of classroom. This is an example related to The students, related to the students in a class. ये जो डाटा है एग्जाम्पल है कि उस क्लास में कितने स्टूडेंट्स हैं। Now some conclusion can be based on data. अब इस डाटा के ऊपर हमने कोई कंक्लूजन लेना, वो जो आपका कंक्लूजन होगा वो आपका इंफॉर्मेशन होगा, ठीक है। Next, the decision are taken on the basis of data and information. हमेशा कोई भी डिसीजन आप टेक करेंगे वो आप लेंगे डाटा एंड इंफॉर्मेशन के बेसिस पर। नाउ नेक्स्ट देखते हैं, IT is tightly integrated part of business. IT आपको पता है एक टाइटली और इंटीग्रेटेड पार्ट है किसका, बिजनेस का। Computer and information system are essential part of every business today. आजकल के टाइम में जैसे आप देख ही सकते हैं को जो भी हमारे इंफॉर्मेशन सिस्टम्स हैं, जो हमें इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं, जैसे कंप्यूटर्स हो गए, लैपटॉप हो गए, सॉफ्टवेयर्स हो गए, विदाउट, अब देखिए मैं नॉर्मल आपके सामने ट्यूटोरियल ही प्रोवाइड कर रहा हूँ, तो इसके लिए भी मैं लैपटॉप और डेस्कटॉप का यूज़ कर रहा हूँ। You can also use smartphone, मतलब किसी भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस का आप यूज़ कर सकते हैं जिसमें आप सॉफ्टवेयर यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर कंप्यूटर्स की एग्जाम्पल ली गई है, लाइक एग्जाम्पल दी है अकाउंटिंग एंड लीगल वर्क। किसी बिजनेस के लिए अगर आपने कुछ इन्वेस्ट करना है, टेक्नोलॉजी उसमें कम्पीट करती है। IT has several benefits for business such as it helps in reaching more and more potential customers, developing business relationship कर सकता है potential customers के साथ, streamlining operations हो सकते हैं, कॉस्ट रिड्यूस होती है इसके साथ आपकी, और सबसे इंपॉर्टेंट एफिशिएंसी आपके बिजनेस की इंप्रूव होती है और आप मैक्सिमम से मैक्सिमम प्रॉफिट गेन कर सकते हैं with minimising waste, providing better service to customers. आजकल आपको पता है चैट बॉट्स होते हैं, उनकी हेल्प से आप सारी इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। जैसे मैं बात करूं गूगल असिस्टेंट हो गया, अलेक्सा हो गया, सीरी हो गया, there are so many other examples. And also supporting better relationship with key partners and allowing customers to better guide the business. तो ये जैसे किसी बिजनेस की एग्जांपल ली है, इसमें ये सारी जब एग्जांपल्स आप ले सकते हैं जो मैं यहाँ से हाईलाइट कर रहा हूँ, ये काफ़ी अच्छा इन्होंने एग्जाम्पल्स दिया है। ये तो हो गया हमारा आईटी के बारे में। अब आईटी इनेबल सर्विसेज क्या है? IT means information technology enable करती है बिजनेस को by improving the quality of service, जिसकी हेल्प से आप क्वालिटी क्या कर सकते हैं सर्विस की, उसको इंप्रूव कर सकते हैं, जिसको हम और इसको हम क्या बोलेंगे, information technology enable services. That means information technology that enables the business by improving the quality of service is known as information technology enable services. ये डेफिनेशन आपकी पेपर में आती है, एग्जाम में आती है, उसको याद रखिएगा। ITES also called, इसको क्या और बोला जा सकता है, वेब इनेबल सर्विस और रिमोट सर्विस। कई बार एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन आ जाता है।
What is web enable service, तो वो ITES ही होगा। यहाँ ऐसे भी एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है व्हाट इज रिमोट सर्विस, वो भी ITES ही होगा। अब इसमें और क्या बताया, इसने बताया कि that covers the entire operations which exploit information technology, किसके लिए, for improving the efficiency of an organisation. ये किसी ऑर्गेनाइजेशन की एफिशिएंसी को इंप्रूव करता है। दी सर्विसेज क्या प्रोवाइड करती है, wide range of career options, जिसमें इंक्लूड होता है opportunities in all the offices. कौन कौन से ऑफिसेज, जैसे कॉल सेंटर्स हो गए, पेरोल, अकाउंटिंग वर्क बोलते हैं, लॉजिस्टिक मैनेजमेंट जिसमें लॉजिस्टिक वगैरह लगाते हैं, revenue departments, claim processing, medical billing में हम यूज़ करते हैं इसका, ऑपरेशंस होते हैं इसमें, कोडिंग, कोडिंग सॉफ्टवेयर्स बनाना वगैरह, मेडिकल ट्रांसपिरेशन, लीगल डाटाबेसेस होते हैं और बैक ऑफिस ऑपरेशन। अब कॉमन सी एग्जांपल ले लीजिए, जैसे आपका रिजल्ट बनता है, मैं एग्जांपल ले रहा हूँ क्लास टेंथ के रिजल्ट की। अब आप जस्ट एग्जाम देते हैं, बैक एंड में कैसे ऑपरेशन होता है ये बैक एंड टीम काम करती है। आपने सिर्फ एग्जाम देने हैं, पेपर चेक करके मार्क्स वगैरह सभी वही अपलोड करते हैं। कहाँ, जब आपका रिजल्ट अनाउंस होता है, आपने जस्ट मार्क्स वगैरह अपना रोल नंबर फिल करना है, देन ऑटोमेटिक आपके सामने पूरा जो आपका एग्जाम में आपने किया है रिजल्ट सामने आ जाएगा। ये सारा काम करता है back, back office operation. There are so many back type office operations, जो मैं जस्ट एग्जाम्पल ले रहा हूँ। कंटेंट डेवलपमेंट, आप कोई कंटेंट डेवलपमेंट वर्क कर सकते हैं। जीआईएस, इसकी फुल फॉर्म भी पेपर में आती है, जियोग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम, और web based and human resource services etcetera. ये इसका सम कैरियर ऑप्शंस हैं जो उसमें इंक्लूड किए गए हैं, अपॉर्चुनिटीज हैं। और इसके साथ डिफाइन किया गया ITS को और डिफाइन किया जा सकता है आउटसोर्सिंग ऑफ प्रोसेसेस, या आउटसोर्सिंग या प्रोसेसेस की दैट कैन बी इनेबल्ड, जो इनेबल करती है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी को एंड कवर करती है डाइवर्स एरिया, जैसे फाइनेंस हो गया, ह्यूमन रिसोर्स हो गया, एडमिनिस्ट्रेशन हो गया, हेल्थ केयर में हो गया, टेलीकम्युनिकेशन हो गया, मैन्युफैक्चरिंग एक्सेट्रा। तो इसमें ये जो सारे हमारे इन्होंने यहाँ एग्जाम्पल्स दिए हैं ये सारे कवर करता है। अब इसमें और बताया enabled services radically reduces cost and improve services standards. In short, internet service provider aims to B to B, business to business, जैसे ई कॉमर्स वेबसाइट्स हैं जिससे आप ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं, सॉल्यूशंस हैं, I T S other different services integral integrated in a single delivery mechanism to end users. ठीक है, जैसे आप वेबसाइट ले सकते हैं, अमेजोन होगी, फ्लिपकार्ट होगी, there are so many websites जिससे आप बिजनेस टू बिजनेस कर सकते हैं और ये एंड यूजर्स को अपने प्रोडक्ट सेल करते हैं। द सर्विसेज में include medical transportation, customer relationship management होता है, डाटा एंट्री होती है, डाटा प्रोसेसिंग होती है, इसमें सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट हो गया, डाटा वेयर हाउसिंग जिसमें सारा आपका डाटा इकट्ठा करके उसके ऊपर वर्क किया जाता है। IT helps in desk services, desk services जैसे ऑफिस वगैरह में होते हैं, एंटरप्राइज कंपनीज वगैरह की resource planning and telecommunication. Telecommunication जो हमारी टेलीकॉम सर्विसेज होती हैं, जैसे आप कंपनीज यूज़ करते हैं मोबाइल में, कंपनीज होती हैं जो आपको जैसे एयरटेल, बीएसएनएल, ये कंपनीज होती हैं टेलीकॉम कम्युनिकेशन सर्विसेज। सो ये था हमारा आज का topic IT and ITES। अगर मैं बीपीओ और बीपीएम का इसमें इंक्लूड करूंगा तो वीडियो काफ़ी लॉन्ग हो जाएगा। सो बीपीओ सर्विसेज और बीपीएम सर्विसेज मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में प्रोवाइड करूंगा। तो ऐसी अपडेट्स के लिए और cbse code 402 की प्रेपरेशन के लिए ज़रूर हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। We can also provide soft material, soft copies of your notes in different groups जो मैंने आपको बताया व्हाट्सएप, और जो हमारा नेक्स्ट मैंने आपको ग्रुप बताया टेलीग्राम का, उसके लिए आप मैसेज वगैरह कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट टॉपिक डिस्कस करेंगे जो मैंने आपको बताया है। और ऐसी अपडेट्स के लिए ज़रूर हमें ज्वाइन करिएगा। कोई भी किसी भी तरह का आपका क्यूरी या क्वेश्चन है वो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। So thank you friends watching this video and for your valuable time.